हाई दोस्तों आज में लिक्या है हूँ आपके लिए दो-दो सेटप बॉक्स इनके अंबॉक्सिंग में करके दिखाने वाला हूँ और सबसे पहले मैं बता दूँ सेटप बॉक्स के नाम क्या है और ये मौका आप कभी छोड़िएगा नहीं क्योंकि सेटप बॉक्स बहुत क करके दिखाने वाला हूँ और सेटप बॉक्स बहुतиком इसेटप लिए टू और आपको मीलने वाला है तरू आपको रहीं है मोबाईल के तुरू आप देख सकते ये वीडियो वगरा अपने टीवी पर सिर्विक्ट सेचटप बॉक्स के तरू जो है विजुता फ्रीडिस के HD HD channels वगेरा सम मिलने वाले हैं और आप देख सकते हैं यह H.265 HEVC सेटप बॉक्स है Dolby Digital Supported सेटप बॉक्स है और आप देखेंगे यहां पर आप देखें कितनी सारी चीजे इस पर दिए हुई है तो आईए चलते हैं इसके अन्बॉक्सिंग कर लेते हैं दोनों के और आपको दिखाते हैं दोनों सेटप बॉक्स के डिटेल्स के बारे में और इनमें क्या क्या मिलता है दोस्तों तो आईए चलते हैं इनके अन्बॉक्सिंग कर लेते हैं तो दोस्तों मैं इसके अन्बॉक्सिंग कर देता हूँ और अन्बॉक्सिंग करके मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर मिलता क्या क्या है और ये वर्क कैसे करता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ तो दोस्त को सबसे पहले हम that expo यानि की विजेता स्मार्ट्यूब जो यह सेट ऑंबोक्स का लेते हैं और इसके अंबोडिशिंग करके आपको बताते हैं कि इसके अंदर मिलता क्या क्या है तो सबसे पहले हम इसको open करते हैं तो हमारे सामने ये सारी चीज़ें रखे वी नजर आती है जिसमें से एक देखेंगे ये AV केबल है AV केबल हमारे सामने ये नजर आता है जो कि अच्छी quality का है इसको रख देते हैं एक ये remote मिलता है इसके अंदर आप देख सकते हैं ये remote इसके अंदर हमको मिल जाता है जो कि बढ़िया remote है एक ये power adapter मिल जाता है हमको इसके साथ में और हमको मिल जाता है ये setup box देख सकते हैं आप आपके सामने ये setup box है ये setup box हमको मिल जाता है तो इसको बहार निकाल लेते हैं बाहर निकाल के आपको बताते हैं कि देखने में किस तरीके का setup box है दोस्तों बहुत ही प्यारा setup box है आप देखेंगे तो आपकी तबियत एकदम खुश हो जाएगी ये मैं निकाल लेता हूँ निकाल के सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पे एक card मिल जाता है यहाँ पे power adapter लगेगा यहाँ पे AV केबल यहाँ पे HDMI केबल और यहाँ पे आप pen drive USB या card डिटर बगर लगा सकते हैं या Wi-Fi डॉंकर लगा सकते हैं यहाँ पे LNB से जो केबल आएगा जो चट पर जो camera लगा होता है वहाँ से जो केबल आएगा वो यहाँ लगेगा और देखेंगे इस तरफ से देखें कितना प्यारा shining है और यहाँ पे कुछ इस तरीके से यहाँ पे widget X को लिखा हुआ है और यहाँ पे भी एक USB का option दिया हुआ है दोस्तों यहाँ पे इसकी light indicate होती है और यह देखेंगे यह इसमें buttons दिये में यहाँ पे आप buttons को आचानी के साथ में इसको पड़ भी सकते हैं देखे left right के button है और यह power का button यहाँ पे दिया हुआ है उपर यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे भी लिखा हुआ है setup box dvb तो दोस्तों बहुत ही प्यारा setup box है इसके अंदर 6 महीने के लिए वो वाले channels मिल जाते हैं और आपको इसमें mobile के थुरू अगर आपको टीवी पे connect करना है mobile के वीडियो पिक्चर यूटूब वगयरा अगर आपको देखने हैं टीवी पे तो वो भी मिल जाते हैं इसके अंदर एक आपको मिलता है यूटूब बिलकुल चालू यूटूब मिल जाता है और एक यूटूब किट्स मिल जाता है तो दोस्तो ये दोना चीज़ें इसमें मिल जाती है च्छे महीने के लिए आपके सारे channels मिल जाते हैं उसके बाद में free to wear channels तो आपको जिन्दगी बर इसके अंदर फिरी मिलते हैं दोस्तो दोस्तो बहुत ही प्यारा सेटप बॉक्स है बहुत अच्छा सेटप बॉक्स है अगर आपको चाहिए तो आप हमें वाटसप कर सकते हैं हमारे वाटसप नमबर पर जो वाटसप नमबर description में मिलेगा इस signing देखेंगे इसकी laminated setup box है यह laminated है laminated setup box है अब हम इसको बंद कर देते हैं और बंद करने के बाद अब हम दिखाते हैं आपको 8181 जो solid का setup box है उसको दिखा जेते हैं और उसकी खासियत दिखा जेते हैं उसकी खासियत क्या है दोस्तो तो यहाँ पर देखे इसके features वगएर आप देख सकते हैं नाम देख सकते हैं HD S2X 8181 HD Digital Setup Box यहाँ पे लिखा हुआ है और इसके अंदर जो features वगएरा है वो सारी इसमें लिखी हुई हैं आप देख सकते हैं Solid का बहुत प्यारा Setup Box है और यहाँ पे देखेंगे कुछ features के बारे में इसके लिखा हुआ है और इधर देखेंगे तो इधर कुछ disclaimers इसके लिखे हुए है disclaimers में warning भी लिखी हुई है कि अगर आपने कोई भी software वगएरा किया तो company की warranty गरंटी खतम हो जाती है यह solid के हर box पर आपको मिल जाएगा तो इसको open कर लेते हैं हम open करके आपको दिखा देते हैं setup box जो है मैं सीधा सीधा आपको बता जेता हूँ यहाँ पे देखेंगे h.265 hevc setup box है यानि की dolby digital setup box है यह और इसके अंदर सारी चीज़े मैं आपको बता ही चुका हूँ तो अंदर की चीज़ें निकाल लेते हैं अंदर क्या क्या मिल जाता है तो एक remote मिलता है इसके अंदर यह देखेंगे आप यह solid का लिखा हुआ white color का remote मिलता है जिसके तुरू आप TV भी patch कर सकते हैं इसमें और एक HDMI cable इसमें मिल जाता है अच्छी quality का HDMI cable इसके अंदर आपको मिल जाता है और एक मिल जाता है आपको इसमें power adapter वो भी मैं निकाल के आपको दिखा देता हूँ यह देखेंगे power adapter इसके साथ में एक आपको मिल जाता है और मिलता है इसके अंदर आपको setup box जी हाँ दोस्तों यह setup box इसके अंदर मिल जाता है यह 8181 new वाला setup box है यह मैं निकाल के आपको दिखा दाहूँ दोस्तों बहुत ही प्यारा setup box है यह देख सकते हैं आप यहाँ पर देखेंगे ventilation कितना प्यारा दिया है और पीछे से मैं आपको दिखाऊं तो इसमें आप direct ethernet लगा सकते हैं cable आप direct इसमें लगा सकते हैं जो आपका घर पर LAN cable हो लगा सकते हैं camera adapter यहाँ पर लगेगा और नीचे मैं आपको यहाँ पर दिखादू RS-232 का पोर्ट भी यहाँ पर दिया हुआ है और यहाँ देखेंगे तो AV cable का port है यानि कि आप डबा TV CRT TV भी इस पर चला सकते हैं HD out भी दिया है HDMI cable भी लगा सकते हैं USB का option दिया है जहाँ पर आप card reader, wifi dongle या फिर pen drive लगा सकते हैं Allen भी इनका यहाँ पर दिया है जो आपका decentena से cable आएगा यानि कि आपके जो छतरी लगी हुई है छत के उपर उस पर जो camera बोलते हैं कुछ लोग उसका Allen भी जो होती है वहाँ से cable आएगा और direct यहाँ पर लगेगा और DD Fridus के सारे HD HD channels आप scan कीजिए आपको बहुत मज़ा आएगा इस setup box के अंदर क्योंकि इसकी quality बहुत ही जबरदस्त होती है दोस्तो दोस्तो जानकारी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा अगर आपको इन में से कोई भी setup box चा हैंदे